पिक्चर चालू करो बे।
पहली बात। दूसरी बात, खर्चे वगैरह की बात मैं बाद में कर लूंगी, लेकिन जिस तरह से जी ट्वेंटी का आयोजन हुआ, हर जगह आपको प्रधानमंत्री नजर आए, और मैं आंकड़े और सिलसिलेवार तरीके से बता देती हूं कि कैसे एक ही किलोमीटर में एयरपोर्ट से होटल तक एक ही किलोमीटर में अस्सी होर्डिंग और उन सब होर्डिंग में प्रधानमंत्री। तो ये उनका व्यक्तिगत प्रचार प्रसार हो रहा था हमारे आपके टैक्स पेयर के पैसे पर। चलिए, ये भी एक बात है। मुझे एक बात का विशेष दुख है, और इस बात का दुख है कि दिल्ली के गरीबों को बड़े-बड़े दीवारें बनाकर छुपा दिया गया, और जब इक्कीस साल की रानी कहती है हम कोई कीड़े मकोड़े हैं क्या, हमसे सांस भी नहीं ली जा रही है जो हमें छुपा दिया गया इसके पीछे, वो आपका सच है। आप क्यों इस तरह की हरकतें करते हैं? नमस्ते ट्रंप कर रहे थे, गुजरात में दीवार बना दी थी, और बेजुबान जानवरों को, दिल्ली के कुत्तों को चारों पैर बांधकर ड्रेन्स में छोड़ दिया गया, पिंजड़ों में बंद कर दिया गया, बिना खाना बिना पानी के। बेजुबान जानवरों के साथ ये बर्बरता कौन करता है? बातें बहुत सारी हैं, कर
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
बचकानी बातें कर गए, सांसद हैं, कुछ अपने पद की गरिमा का ध्यान रखें, लेकिन चलिए कोई बात नहीं। गांधी की सादगी, इस पर चर्चा होनी चाहिए। गांधी की सादगी इकतालीस सौ करोड़ रुपए में देखी गई। नौ सौ नब्बे करोड़ आवंटित बजट था जी ट्वेंटी का, इकतालीस सौ करोड़ रुपए खर्चा किया गया, छत्तीस सौ करोड़ कॉमर्स मिनिस्ट्री ने बेयर किया, तीन सौ चालीस करोड़ दिल्ली पुलिस ने, साठ करोड़ एनडीएमसी ने, पीडब्ल्यूडी ने पैंतालीस करोड़, रोड एंड ट्रांसपोर्ट ने छब्बीस करोड़, डीडीए ने अठारह करोड़, दिल्ली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने सोलह करोड़, एमसीडी ने पांच करोड़। यह इसलिए मैं बता रही हूं क्योंकि जिस बात का मैंने उल्लेख किया था, बारह किलोमीटर का stretch Indira Gandhi international airport से आईटीसी मौर्य और ताज पैलेस, जहां पर ज्यादातर लोग रुके थे, वहां पर नौ सौ तिरसठ होर्डिंग लगी थी। सब पर मोदी जी मुस्कुरा रहे थे। इस देश की सेरेमोनियल हेड होने के नाते इनवाइट जी ट्वेंटी का महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के नाम से गया था। बारह किलोमीटर में उनकी एक भी होर्डिंग नहीं थी। तो सादा जीवन उच्च विचार वाले लोग पहले मुझे इसका जवाब जरूर दें, यह जवाब जरूरी है देना। पचास करोड़ आउटसाइड इवेंट की होर्डिंग लगाई गई, कहीं पर उनकी तस्वीर नहीं थी। तो गांधी की तारीफ करनी पड़ेगी आपको।
सही पकड़े हैं।
अच्छी बात है, जी ट्वेंटी हुआ, रोटेशनल था, दो साल पहले होना था, हमें पता था चुनाव होना है दो हज़ार चौबीस में, मोदी जी को इवेंट करने का मन था, मोदी जी ने अपनी अध्यक्षता दो, दो, दूसरे देशों को दे दी थी, इटली और इंडोनेशिया को, और अब उन्होंने वो किया, कोई बात नहीं, उनका उनका ये ऐसा होता है, वो करते हैं। दो चीजों पे मुझे आपत्ति है। पहली आपत्ति, मदर ऑफ डेमोक्रेसी में प्रेस से इंटरैक्शन नहीं हुआ। अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ चलने वाले मीडिया ने जब दरख्वास्त भी दी तो वो डिक्लाइन कर दी गई पीएमओ से कि नहीं, प्रेस इंटरैक्शन नहीं होगा। मोदी जी आए, आप लोगों को भी हाथ हिलाकर विजय अपनी यात्रा पर निकल गए, लेकिन प्रेस इंटरैक्शन नहीं होगा। ये मदर ऑफ डेमोक्रेसी में हुआ, पहली चीज।
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
और एक चीज मैं और बोलना चाहती हूं, ये कुछ आंकड़े हैं आपके दर्शकों के सामने 10 सेकंड में रख देती हूं, उनको डिसाइड करने दीजिए। भारत, इंडिया, हिंदुस्तान, हमारी सरजमी, हमारी मां, जी ट्वेंटी का पार्ट बनी, अच्छी बात है, हम जी ट्वेंटी में शामिल भी हुए। परचेजिंग पावर पैरिटी, जिसको ये लोग अपना खूब दम ठोकते हैं, के हिसाब से भारत फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी था जी ट्वेंटी में। Lowest per capita, lowest per capita income है हमारी उस ग्रुप में। अमेरिका हमसे 9 गुना ज्यादा है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हम लोएस्ट हैं जी ट्वेंटी के ग्रुप में। लाइफ एक्सपेक्टेंसी में हम सेकंड लोएस्ट हैं। हम सबसे ज्यादा प्रपोर्शन ऑफ अंडर नरिशमेंट बच्चे और लोग हैं उस ग्रुप में। तो आप मुझे बताइए कि जी ट्वेंटी पर अपनी पीठ ठोकिए, बड़े इवेंट करिए, बिना प्रवाह के लोग उस पर आपके कसीदे पढ़ें, देश को क्या मिला?
जी ठीक है।
इतना छोटा पहले कभी नहीं हुआ होगा।
बात है कि अलग अलग सूचकांक की इंडेक्सेस इंडिसेस की बात है। नीति आयोग के एक अफसर कह रहे थे कि भाई हम विश्व हमें सर्टिफिकेट कौन देता है, अब हम अपनी अलग इंडिसेस शुरू करेंगे, हम बताएंगे दुनिया में कौन किस मुद्दे पर कहां खड़ा है।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
आपको लगता है कि एक इकोनॉमी जो आश्वस्त है, जिसमें आंकड़े नहीं छुपाए जाते हैं, 8 साल तक इन्होंने बेरोजगारी का आंकड़ा नहीं दिया, कोविड में कितनी मौतें हुई उसका आंकड़ा नहीं दिया, ये कोई आंकड़ा नहीं देते हैं। 8 साल तक इस देश में बेरोजगारी का, 3 साल एनसीआरबी का आंकड़ा नहीं आया। मैं उन लोगों के आंकड़े बात करके चुप हो जाऊंगी। अरे नीति आयोग क्या कहता है उससे मुझे क्या फर्क पड़ता है? आईएमएफ को कोट किया ना इन्होंने, आईएमएफ क्या कहता है, अपनी ही बात में फंस गए। डेढ़ डॉलर, 20 रुपए, ये बोतलों पे बात मत करिए। परचेजिंग पावर कैपिटी और लोएस्ट पर कैपिटा इनकम का क्या मतलब है? हिंदुस्तान की एवरेज इनकम सात हजार छियानबे डॉलर है, अमेरिका की हमसे 9 गुना करीब सत्तर हजार डॉलर है, चाइना की मेरे ख्याल से अभी मुझे याद नहीं, लेकिन बीस हजार डॉलर के आसपास है। ये पर कैपिटा इनकम होती है। लोएस्ट हमारी बेरोजगारी का यह आलम है कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट 50% से कम है। इस देश की 50% आबादी जो विश्व में सबसे ज्यादा युवाओं का घर है, 50% से कम लोग अब नौकरी ढूंढ रहे हैं क्योंकि आशा ही नहीं है नौकरी की। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट का, एलएफपीआर का गिरना बहुत बहुत चिंता की बात है। आ, कुछ और बातें हैं जो मुझे कहनी नहीं चाहिए थी, लेकिन अब मुंह खुलवा ही दिया तो चलिए बात कर लेते हैं। भाई भारत में आपने बनाया वो 2700 करोड़ का भारत मंडपम, अच्छी बात है, उसमें पानी निकासी का कुछ प्रबंध जरूर करिए, क्योंकि कुछ जो वीडियो आए उनको देखकर थोड़ी चिंता हुई, और इसलिए चिंता हुई क्योंकि आप लोग तो इवेंट करके निकल जाते हैं, लोगों ने उसका पैसा दिया है, 4100 करोड़ रुपए खर्चा हुए हैं, और ऐसा बना दिया कि सारा मीडिया वहां अटका रह गया, लोगों की गाड़ियां फंस गई। और ये मैं नहीं कह रही हूं, ये तो मीडिया के आपके तमाम साथियों ने भी कहा है।
Emotional damage.
आप क्या बड़ी बड़ी बातें करेंगे? हिमाचल में आपदा आई हुई है, आपसे वो कह रहे हैं कि इसको डिजास्टर घोषित करके हमारी सहायता करिए। लोगों को लग रहा था कि जो सेब के बागान है उसमें एक चौथाई प्रोडक्शन हो गया है, मोदी जी मदद देंगे। मोदी जी ने तो वॉशिंगटन एप्पल से ही इंपोर्ट ड्यूटी घटाकर 15% कर दी, 70% पे होती थी। अरे क्यों किया ऐसा प्रभु? इतना बड़ा तोहफा अमेरिका के किसानों के लिए और अपने किसानों पर चलाएंगे चाबुक। यह है जी ट्वेंटी का तोहफा देश के लिए, यह है जी ट्वेंटी का तोहफा अपने देश के लिए।
ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है।
क्यों आपने बात दूसरी बार या तीसरी बार ये बात कही है? भाई, नरेंद्र मोदी गुजरात से आते हैं, गुजरात के मुख्यमंत्री के तौर पर, उसके बाद देश के प्रधानमंत्री के तौर पर राजघाट जाना हो या अहमदाबाद के साबरमती आश्रम जाना हो, ये कोई नरेंद्र मोदी पहली बार तो नहीं गए। तो आपको क्यों इतना अचंभा है इस बात पर?
मत भूलो कि भक्ति और पागलपन में अधिक अंतर नहीं होता। सांसारिक दृष्टि से देखो तो भक्त पागल ही जैसा दिखाई देता है।
इसलिए है क्योंकि नरेंद्र मोदी जी प्रज्ञा ठाकुर को बगल में बिठाकर कहते हैं कि मैं दिल से इनको माफ नहीं कर पाऊंगा। वो प्रज्ञा ठाकुर जो कहती है कि गोडसे ने सही किया और आज भी हर गांधी की पुण्यतिथि पर गोली से मारने का एक नौटंकी रचती है। नरेंद्र मोदी जी अपने मंत्री गिरिराज सिंह को यह नहीं कह पाते कि गोडसे को वो सपूत नहीं कह सकते हैं। नरेंद्र मोदी जी अपने रावत को उत्तराखंड के नहीं कह पाते कि गांधी की हत्यारे गोडसे को महिमा मंडन नहीं कर सकते हैं। नरेंद्र मोदी जी की डबल इंजन की तथाकथित उत्तराखंड की सरकार यति नरसिंहानंद और कालीचरण के खिलाफ एक शब्द नहीं कह पाती, जब वो महात्मा गांधी को नहीं उनकी मां को गाली देते हैं, उनकी पैदाइश पर सवाल उठाते हैं।
ठीक
मेरी ये दिक्कत है।
ठीक,
सब चंगा सी।
इकोनॉमी पे बात करने लगे आप।
फ्रेंच कंपनी का स्टेक है तो तो एसबीआई का क्या लेना देना उस कंपनी से?
आपकी देखिए, आपको पारंगत क्या हासिल है? नफरत की बात करनी है, व्हाट्सएप का ज्ञान बांटना है, थोड़े बहुत शेर सुना देने, कहां इकोनॉमी पे चर्चा करने लगे?
हाँ अरे आंकड़े की बात करिए ना, नफरत की कहां बात आ गई?
आपको यही नहीं पता है कि एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस एक कंपनी है, आपसे मैं क्या बहस करूं?
स्टेटिस्टिक्स पे रही है अभी, नफरत पे बाद में बात करेंगे।
आपने कहा ये स्कीम का नाम है। अरे प्रभु, लिस्टेड एंटिटी है, लिस्टेड कंपनी है, बीएसई और एनएसई पर ट्रेड होती है, एसेट्स अंडर मैनेजमेंट सवा तीन लाख करोड़ के हैं। क्या बात करूं मैं आपसे? व्हाट्सएप थोड़ा कम पढ़ा करिए, व्हाट्सएप दिमाग को संकुचित कर देता है, व्हाट्सएप का ज्ञान बड़ा अल्प रहता है।
तो ये एसबीआई की कंपनी है, अभी तो आपने कहा विदेश की है, अगर कंपनी है तो।
कहां फंस गए आप इकोनॉमी पे?
चलिए अजय सुप्रिया जी इससे आगे बढ़े।
आपको कविता शेर में सुनाया करिए, उसी के लिए बुलाए
SB एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस
अरे भाई
जाते हैं।
कंपनी है, ये फैक्ट
कहां आप
आप बताइए
है,
इकोनॉमी
ना, फ्रेंच
इससे तो
पे चर्चा करने
इन्वेस्टमेंट है तो एसबीआई
आगे बढ़े।
लगे मुझसे?
कंपनी कैसे हो गई भाई?
अरे भैया, एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस एक कंपनी है, आपने कहा कंपनी नहीं है, स्कीम का नाम है। तो पहले कहिए कि आप गलत थे, बोलिए कि आप भ्रमित थे, बोलिए कि आपको पता नहीं था, बोलिए कि आपको इकोनॉमी और फाइनेंस की समझ नहीं है। आपका कोर कॉम्पिटेंस है थोड़े बहुत शेयर पढ़ देना, व्हाट्सएप का ज्ञान बांट देना, झूठ थोड़ा लच्छेदार आदत से बोल देना। आप इकोनॉमी फाइनेंस में मत उलझा करिए, क्योंकि जब उलझते हैं तो देश को बता देते हैं कि एक लिस्टेड कंपनी के बारे में आपको पता ही नहीं है। तो इधर उधर की बातें मत करिए।
आप दिखाएंगे, आप ये करेंगे, आप वो करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे।
जी ट्वेंटी हो गया, जी ट्वेंटी का समापन हो गया, अब मुद्दों की बात करिए। अब बात करिए बेरोजगारी की, महंगाई की, आर्थिक असमानता की। परसों चार लोग की शहादत हुई है मणिपुर में, पांच जगह घाटियों में कर्फ्यू लगा हुआ है, उस पर चर्चा कीजिए। चर्चा कीजिए कि कैसे लोग कुपोषित हैं इस देश में। चर्चा कीजिए कि क्यों लोग खाद्य सुरक्षा से बाहर हो रहे हैं। चर्चा कीजिए कि क्यों आपने करोड़ों किसानों को पीएम सम्मान योजना से निकाल, इस पे चर्चा कीजिए ना। हो गया जी ट्वेंटी, बहुत अच्छी बात है, चलिए आगे आइए, इन पे चर्चा करिए। चर्चा करिए जो केंद्रीकरण आपने किया हुआ है, चर्चा कीजिए मणिपुर पर। कहां भागेंगे मणिपुर पर आप? परसों चार लोग मरे मणिपुर पर, बोलेंगे आप मणिपुर पर? सुनने में आता है पुलिस और आर्मी की भिड़ंत हो रही है वहां पर, पांच जगह, पांचों जगह घाटियों में कर्फ्यू लगा हुआ है। ये मणिपुर आपने संवार के रखा है। बड़ी बड़ी बात कर रहे थे पार्लियामेंट में, लच्छेदार बातें करने से हर बार थोड़ी बात सुलझ जाएगी। आपको क्या लगता है शेरो शायरी से ये देश चलेगा?
गजब बेइज्जती है।
आपको क्या लगता है भ्रमित करने से ये देश चलेगा? देश में गरीबी, गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी, आर्थिक असमानता, महाघोटाले, सीएजी ने एक के बाद एक महाघोटाले आपके मुंह पर दे मारे हैं, कुछ नहीं बोलेंगे आप उस पर। क्या कर रहे हैं आप लोग?
चलिए जवाब, जवाब सुप्रिया जी, जवाब सुप्रिया जी, जवाब।
आप लोगों ने इस देश को श्रीगुंपो और मखौल बना के रख दिया है।
ये बताइए, इनका नाम बताइए। करेंगे ना।
सुप्रिया जी जरा उस एक बात उन पर आप कह दीजिए, राहुल गांधी जी विदेश में जाकर ही ये बातें क्यों उठाते हैं? और इस बार जब जी ट्वेंटी चल रहा था तब वो यूरोप में बोल रहे थे, यूरोप में जहां जिन लोगों ने मणिपुर के ऊपर रेजोल्यूशन पास किया उन लोगों के बीच में राहुल गांधी जी थे।
आप
चुप चुप हो जा, सातवीं फेल, चुप हो जा।
सौरभ जी, आपने एक बड़ी अद्भुत सवाल मुझसे पूछा, राहुल जी वहां ही जाकर क्यों बात करते हैं? I don't think you are hibernating under a rock ना, आप किसी रॉक के अंदर रह रहे हैं क्या? राहुल जी लगातार इन मुद्दों को यहां पर भी उठाते हैं और जब उनसे सवाल कोई विदेश में पूछता है तो वहां पर भी उठाते हैं। राहुल गांधी जी ने पांच दिन में तीन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। मोदी जी ने दुनिया के मीडिया को यहां पर मदर ऑफ डेमोक्रेसी में बुलाकर एक प्रेस वार्ता, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक प्रेस स्टेटमेंट नहीं कर पाए। मोदी जी प्रेस से बात नहीं करते, हाथ हिला के चले जाते हैं, आप लोग नारा लगाते रह जाते हैं। तो मेरा मुंह मत खुलवाइए प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पर।
सुप्रिया जी, सुप्रिया जी, I am not hiber I am not hibernating under rock.
मेरा अपना मानना यह है कि Rahul Gandhi ji,
मैं ये पूछ रहा हूं कि Rahul ji जो बातें यहाँ कहते हैं वो no You आप अब आपने देखिए, अब आपने आपने फिर मेरे लिए भी कुछ बोला तो मैं बोलूंगा ना।
So let me finish. Don't speak in between. You did not speak in between then. Don't speak in my turn. Speak after I am done.
आप दोनों चर्चा कर रहे थे, अच्छी चर्चा चल रही थी।
जब मेरा टर्न खत्म हो जाएगा आप बोलिएगा, आप वहां पर नहीं बोले, मेरे बीच में मत बोलिए, मेरा खत्म हो जाएगा मेरा।
नहीं नहीं, आपने मेरा रेफरेंस दिया मैम, आप सीधे मुझे ला रही हैं बीच में।
आप आप स्वतंत्र हैं बोलने के लिए। आपने मेरे नेता के लिए कहा यहां क्यों नहीं बोलते, तो मैंने कहा you hibernating under a rock.
मैं केवल एक मॉडरेटर हूं आपके बीच में चर्चा का, आप मुझे बीच में लाई, आप मुझे बीच में लाई खाम खाम में। मैं तो एक सवाल पूछा था, आप जवाब दे देती सीधा।
ए, बोलने दे, बोलने दे, तकलीफ हुआ है बेचारे को, बोल बोल।
सवाल केवल
नहीं, क्यों मैं बीच में लाई खाम खाम है? आपने जो सवाल पूछा वो गलत सवाल था, उसके वर्डिंग पे मुझे आपत्ति है।
सवाल गलत या सही कैसे हो सकता है? सवाल सवाल होता है।
वो तथ्य।
बस मेरी बात सुन लीजिए।
सौरभ जी देखिए, आप आपकी
जली ना, तेरी भी जली ना।
मैं गेस्ट हूं, एक मर्यादा की सीमा मुझसे मत लांघिएगा।
हाँ,
आपने एक बार पहले भी किया है, ये मत कीजिएगा। I am telling you right now in as stern and as assertive a word as possible.
अब आप फिर वही काम कर रही हैं जो आपने पिछली बार किया था। मैं आपको कुछ नहीं कह रहा हूं, बड़ी शालीनता से आपसे एक सवाल किया।
I am your guest, you behave with me properly.
मुझे नहीं मालूम कि आप क्यों इतना उत्तेजित उस पर। आप मेरी मेहमान हैं, you are a guest, you are my guest.
पहले नहीं, मैं आपने मेरे आपने मुझसे सवाल क्या पूछा, मैं रिपीट कर देती हूँ। आपने कहा राहुल गांधी जी ये बातें वहीं जाकर क्यों करते हैं, यहां क्यों नहीं करते हैं?
मैंने कहा विदेश में जाकर राहुल गांधी जी बातें क्यों करते हैं, और अब जी ट्वेंटी यहां चल रहा था, वो यूरोपियन यूनियन में गए, वहां जाकर उन लोगों के बीच में बातें की जिन्होंने मणिपुर के ऊपर हमारा रेजोल्यूशन लेके आए।
ये कौन, ये क्या मतलब है, वहीं जाकर क्यों करते हैं? राहुल गांधी जी तो ये सारी बातें यहां पर भी करते हैं। राहुल गांधी जी लगातार ये मुद्दे उठाते हैं। भाई आप एक मिनट, भाजपा का प्रवक्ता है ना डिफेंड करने के लिए और हमें अटैक करने के लिए, आप शांत रहिए ना।
अजीब बातें करती हैं सुप्रिया जी आप, फिर आप विक्टिम कार्ड खेलती हैं कि मैं आप, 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 आप मजबूर करेंगे। मैं क्या आपको कह रहा हूं,
सौरभ जी, मैं विक्टिम कार्ड कभी नहीं खेलती हूँ, आप बदतमीजी मुझसे मत करिए और फिर अपोलोजाइज मत करिएगा मुझसे।
आप विक्टिम कार्ड हमेशा खेलती हैं, मैं बदतमीजी नहीं कर रहा हूं।
आप मुझसे बाद में अपोलोजाइज मत करिएगा। You you are making me say stuff that I don't want to say.
मैं आपको मैं मैं कभी अपोलोजाइज आपसे नहीं करूंगा।
क्या क्या कहना कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप?
आपको जो कहना है मैं यही कहूंगा।
आप, आप फिर मुझे मैसेज करके अपोलोजाइज मत करिएगा कि आपने एक रेखा क्रॉस करी है, ये मैं आपको बता दे कर रहे हैं क्योंकि आपने मुझसे सवाल पूछा राहुल गांधी जी, अब आप चुप हो जाइए और मेरी बात सुनिए।
बदतमीजी नहीं, आपसे सवाल पूछ लेते हैं तो बदतमीजी हो जाती है। चिल्लाइए मत मेरे ऊपर, आप आप चिल्लाइए मत मेरे ऊपर।
आपने मुझसे सवाल पूछा राहुल गांधी जी बाहर जाकर क्यों कहते हैं, यहां क्यों नहीं कहते हैं?
तो ये सवाल है, जवाब नहीं है तो बोलिए मेरे पास जवाब नहीं है, वरना जवाब दीजिए।
तो मैंने बोला क्या आपको पता नहीं है वो क्या कहते हैं या क्या नहीं कहते हैं? यहां पर क्या आप नहीं जानते कि वो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, वो लगातार मुद्दों को उठाते हैं, चाहे सदन गांधी के 50 सवालों का जवाब देने के लिए तैयार हूं, लेकिन अगर मुझसे एक पत्रकार पूछेगा राहुल गांधी यहां क्यों नहीं बोलते और वहां जाकर ही क्यों बोलते हैं, तो वो गलत सवाल है। और मैं उस सवाल का जवाब यह कहकर दूंगी कि आपको नहीं पता है।
मैं फिर आपसे कह रहा हूं, सवाल कभी गलत या सही नहीं होता, सवाल सवाल होता है। क्यों नहीं पूछ सकते भाई?
सवाल गलत था आपका, और मैं फिर से कहूंगी आप ये गलत सवाल भाजपा से पूछिएगा, मुझसे मत पूछिएगा। आपका सवाल गलत था। आपने कहा राहुल गांधी जी वहां ही क्यों बोलते हैं, राहुल गांधी जी यहां भी बोलते हैं।
अरे भाई, आपने पहली बार ये सवाल सुना है क्या?
और मैंने एक इडियम का,
देश भर में इसकी चर्चा होती है, राहुल गांधी विदेश में जाकर क्यों की बातें उठाते हैं, उसका क्या मतलब है? पहली बार ये सवाल सुन रही हैं आप?
एक मिनट, आपने यह सवाल नहीं पूछा था, आपने कहा था वहीं जाकर क्यों करते हैं।
अरे भाई, इसको रिकॉर्ड, इसको पीछे पीछे कर लीजिए।
राहुल गांधी जी विदेश जाकर बात उठाते तो इसमें क्या गलत है, इसमें क्या गलत है?
और अगर यही बोलिए, अगर अगर ये मेरे मुंह से निकला हो कि वहीं क्यों बोलते हैं, तो मैं अपनी गलती मान लूंगा।
सौरभ वन सेकेंड, बिल्कुल आप
मेरे मुंह से अगर
चूतिया नहीं लग रहा है, चटक चूतिया लग रहा है।
एक तो कोई एहसान नहीं कर रहा है मेरी बात सुन के, मैं इक्वल पार्टिसिपेंट हूं उस डिबेट में और मैं अपनी बात कह के जाऊंगी। मैं ग्रेव ऑब्जेक्शन उठाती हूं और मैं फिर से कहूंगी आपका सवाल गलत था कि राहुल गांधी जी विदेश ही जाकर क्यों कहते हैं।
मैंने ये नहीं बोला, मैं इसे ऑन रिकॉर्ड बोलना चाहता हूं।
राहुल गांधी जी वो सारी बातें यहां कहते हैं।
लेकिन एक सेकंड।
सुप्रिया जी, जरा एक बात उन पर आप कह दीजिए, राहुल गांधी जी विदेश में जाकर ही ये बातें क्यों उठाते हैं और इस
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म हया है? तुम्हें शर्म है?